सो हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल ASSAULTER में। तो आज हम बात करने वाले हैं SKYLORD और SHREY YT के बारे में, क्योंकि कल से इन दोनों की कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई है। क्या हुआ, कैसे हुआ, ये जानना है तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, आपको पॉइंट टू पॉइंट समझाने की कोशिश करूंगा। और हाँ, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ऐसे ही फ्री फायर के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट होती है ये वीडियो डालने के बाद, जहाँ पे SKYLORD SHREY YT के ऊपर इल्ज़ाम लगाता है और बोलता है कि तू स्कैमर है, तू न्यूज़ दिखा के कंट्रोवर्सी बढ़ाता है। और इससे रिलेटेड उन्होंने और क्या कहा है, चलिए देखते हैं।
ये बोलूं कि SHREY YT एक चोर है तो क्या आप मानोगे? अगर मैं ये बोलूं कि SHREY YT ने ऑडियंस के साथ स्कैम किया तो क्या आप मानोगे? अगर मैं ये बोलूं कि SHREY YT पैसा लेके न्यूज डालता है तो क्या आप मानोगे? अगर मैं ये बोलूं कि SHREY YT कंट्रोवर्सी करवाता है तो क्या आप मानोगे? अगर मैं ये बोलूं कि SHREY YT क्लिकबेट करता है तो क्या आप मानोगे? अगर मैं ये बोलूं कि SHREY YT एक बहुत बड़ा दोगला है तो क्या आप मानोगे? मुझे पता है आप नहीं मानोगे,
क्योंकि आप उल्लू के पट्टे।
पर अब जो तुमको मैं प्रूफ दिखाने वाला हूँ उसके बाद तुमको इस बात का भरोसा हो जाएगा कि जो मैं कह रहा हूँ वो सब सही है। अब यार देखो, मेरे साथ ये पहली बार नहीं हुआ था, ये मेरे साथ बहुत बार हुआ था और ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ हुआ होगा कि जब भी कोई काम की न्यूज होती है उसको SHREY YT कभी कवर नहीं करेगा। फॉर एग्जांपल अभी ट्राई सीरीज हुई, आपको कहीं पे टूर्नामेंट्स की न्यूज मिलती है SHREY YT के चैनल पे? कभी नहीं मिलेगी। पता है भाई न्यूज कैसे कवर करते हैं, मैं बताता हूँ। देखो यहाँ पर मैंने भाई को मैसेज किया कि भाई मैंने स्पॉन्सरशिप भेज दी है, प्लीज न्यूज कवर कर देना। और उसके बाद भाई का रिप्लाई क्या आया वो तुम खुद देख सकते हो। और हाँ, इस बात को श्रेय अच्छे से जानता है कि मैंने उसको कितना पैसा दिलवाया है न्यूज कवर करने के लिए। तो ये मैटर नहीं करता कि आपकी न्यूज पॉजिटिव है या नेगेटिव है, अगर आपको SHREY YT से कवर करवाना है तो आपको सिर्फ पैसा देना होगा। पैसे से याद आया, अच्छा किसी का पैसा भी खाया था इसने, वो अपन बाद में कवर करेंगे सेकंड पार्ट में। पर बात आती है जब रिएक्शन की, तो जब भी तुम SHREY YT के चैनल पे जाओगे तुमको एक ही चीज देखने को मिलेगी। और अब तो मतलब ऐसा हो गया है ना कि मुझे पता चल जाता है कि आज ये क्या डालने वाला है और इस बंदे के टाइटल में इजीली गेस कर सकता हूँ। कभी कभी तो साला मेरे को डॉक्टर स्ट्रेंज वाली फीलिंग आती है। नहीं तुम खुद देखो ना इसकी वीडियो में हर दूसरी वीडियो या तो ऐसी होगी कि देसी गेमर एंग्री, या तो अज्जू भाई का फेस रिवील होता रहेगा, या फिर किसी रैंडम बिग यूट्यूबर के साथ कोई बड़ी घटना घटित हो जाएगी। पर कुछ भी कहो भाई की वीडियोस में क्रिएटिविटी है, एक बहुत ही परमानेंट वाला पैटर्न है। नहीं तुम खुद देखो ना हर वीडियो में देसी गेमर छाप रखा है। देसी गेमर ने टट्टी करी तो न्यूज, देसी गेमर अगर चेयर से उठ गया तो भी न्यूज, देसी गेमर ने किसी का कमेंट पढ़ लिया तो भी न्यूज, अज्जू भाई ने अगर फेस रिवील को लेकर जोक मार दिया तो भी न्यूज, अब कहीं कुछ भी हो गया तो क्लिक बेट करके वहां भी न्यूज। पर वो टीम जो ट्राई सीरीज खेल रही है, टूर्नामेंट जीत रही है, उनके बारे में कोई न्यूज नहीं। वो सारी टीम जो इंटरनेशनल लेवल पर इंडिया को रिप्रेजेंट करती है उनके बारे में कोई न्यूज नहीं। और ऐसे न्यूज चैनल को तुम न्यूज चैनल बोलते हो? जिस तरह श्रेय को ज्ञान ने और मैंने गांड पिला दे रखी कि गलती से भी हमारी न्यूज कवर मत करना, उसी टाइप से अगर देसी ने भी गांड पिला दे दी फिर तो भाई का धंधा ही बंद हो जाएगा। तुम खुद चाहो तो जाके चेक कर सकते हो, हर वीडियो में तुमको देसी गेमर मिल जाएगा। और जब तुम भाई की न्यूज देखोगे तुमको एक बात जरूर समझ में आएगी कि भाई बिना मतलब में देसी गेमर को हर वीडियो में घुसेड़ते हैं। क्योंकि देखो भाई को एक बात बहुत अच्छे से पता है, जिस टाइप से फैन पेज होता है ना, फैन पेज को मात्र नौ साल की ऑडियंस ही फॉलो करती है, वैसा ही सेम चैनल होता है न्यूज चैनल का, न्यूज चैनल को भी सेम नौ साल की ऑडियंस ही फॉलो करती है। और मैं यहाँ पे नियॉन मैन की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे बात हो रही है श्रेय जैसे फ्रॉड चैनल की। नियॉन मैन और SHREY YT में जमीन आसमान का अंतर है और वो डिफरेंस तुमको इनकी वीडियो देखने के बाद समझ।
से बहुत सारे लोगों को बात पता होगी कि अज्जू तेरा बाप इस वर्ड को लेकर कितनी कंट्रोवर्सी हुई थी। और जब भी ये ज्ञान वर्सेस अज्जू चल रहा था तो इन दोनों की लड़ाई में अगर किसी बंदे का फ़ायदा हुआ तो वो था SHREY YT. क्योंकि इन दोनों के बीच में जो आग लगी हुई थी उसमें घी डालने का काम किया था श्रेय और उन्हीं पंद्रह बीस वीडियो की वजह से इस बंदे का एक मंथ में तीन सौ चार सौ के सब्सक्राइबर बढ़ा था। और तीन सौ चार सौ नहीं, ये अमाउंट ज़्यादा भी हो सकता है। और तब श्रेय ज्ञान के गिल्ड में था। और मैं ये बात दावे से बोल सकता हूँ कि श्रेय ने वहाँ पे ज्ञान को ज़रूर भड़काया होगा भैया रिएक्ट करो ज्ञान भैया रिएक्ट करो, तुमको ऐसा कैसे बोल दिया, तुम तो तोप हो भैया भैया ज्ञान भैया जल्दी से रिएक्ट करो ज्ञान भैया। और यहाँ पे अपने ज्ञान भैया ने रिएक्ट कर दिया और वहाँ पे श्रेय के मज़े हो गए।
बाद में ये वीडियो आने के दो से तीन घंटे बाद SHREY YT का वीडियो आता है और उस वीडियो में SHREY YT बता दे कि SKYLORD झूठ बोल रहा है और लोगों को मैनिपुलेट कर रहा है। और इससे रिलेटेड उन्होंने और क्या कहा है, चलिए देखते हैं।
अभी न्यूज़ कवर कर दो और अपने वीडियो में लिंक दे दो। कहने का मतलब यही है कि इसका जो भी वीडियो होता था इसका, ये हर एक लिंक मेरे को व्हाट्सएप में भेजता था और प्रेशर करता था कि भाई इसका न्यूज़ कवर कर, इसका लिंक दे, ये कर। अगर मैं नहीं करता था तो कभी कभी सीधा कॉल ही कर देता कि तू क्यों नहीं किया, ये क्यों नहीं किया, ऐसा। सौ बात की एक बात, मैंने इसको कभी कहा ही नहीं है कि भाई तू मेरे को स्पॉन्सर दे, स्पॉन्सर दे, फिर ही मैं न्यूज़ कवर करूँगा, ऐसा मैंने कभी कहा ही नहीं है। इसको बोल दो वो चैट दिखाने को जहाँ मैंने ऐसा कहा हो, ठीक है। दूसरी बात इसने कहा है कि जब मेरे चैनल पर दो स्ट्राइक पड़ा था तो मैंने वीडियो अपलोड कैसे किया। तो मेरे भाई थोड़ा सा अपडेटेड हो जा, थोड़ा सा देख कि क्या दिन दुनिया में चल रहा है। और मैं जानता था कि ये बंदा कभी ना कभी इस पॉइंट को तो उठाएगा ही। और सिर्फ यही नहीं, बहुत सारे लोग, सारे क्रिएटर्स होते हैं। और गाइस देखो, अब ना मैं आपको एक और बात बताता हूँ। सो गाइस, जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया कि किस तरह से ये मेरे को बोलता था कि मेरे इस वीडियो का न्यूज़ कवर कर, उस वीडियो का कवर कर। शॉर्ट में बताऊं तो सारे वीडियो कवर करने बोलता था। लेकिन अब मैं आपको इसका दूसरा साइड दिखाता हूं। तो इसका ये सीन है कि जब भी ये खुद भी गलती करता था ना, जहां भी मान लो इसने खुद कोई गलती कर दिया फिर उल्टा पुल्टा सीन कर दिया, मतलब कि जहां से चांस था कि ऑडियंस उसको हेट करेगी, उसके वीडियो को डिसलाइक करेगी, वो मेरे को ये बोलता पायल वाली न्यूज कवर मत करना। जिनको नहीं पता पायल कौन है मैं बता दूं, वो बेसिकली पबजी के यूट्यूबर है, I think streamer है। एंड वहां पे इसने क्या किया था, गाली गलौज करके आया था। मतलब पायल गेमिंग के डिस्कॉर्ड में ही जाके उनको ही गाली दे रहा है। आप यूट्यूब पे सर्च करना SKYLORD वर्सेस पायल गेमिंग ऐसा कुछ करके आपको वहां पे मिल जाएगा। मतलब कि अगर किसी और को हेट मिले तो इसके हिसाब से सही है, लेकिन अगर इसने खुद कोई गलती किया और कोई न्यूज चैनल को कवर कर रहा है, लोगों को बता रहा है कि यहाँ पे SKYLORD गलत है, तो वो उसको बोलता है मत कवर करो। तो अगर तू दूसरों को क्रिटिसाइज करता है तो खुद भी झेलने का तो हिम्मत रख। एंड गाइस देखो, इसके हिसाब से ना फ्री फायर में जितने भी कंटेंट है सब गलत है। अगर कोई कस्टम गेम प्ले कर रहा है तो वो गलत है, अगर कोई अपडेट बता रहा है तो वो गलत है, अगर कोई गिव कर रहा है तो वो गलत है, अगर कोई चुपचाप आके सोलो से स्क्वाड गेम प्ले बना रहा है तो वो भी गलत है, अगर कोई पीसी में खेल के वन वर्सेस फोर कर रहा है तो वो भी गलत है, एंड अगर कोई भी न्यूज चैनल न्यूज कवर कर रहा है तो वो भी इसके हिसाब से गलत है। मतलब सारे कॉन्टेंट जितने भी दुनिया में सब ईजी है इसके हिसाब से। लेकिन एक कॉन्टेंट बहुत ही हार्ड है भाई, दूसरों को गाली देना, दूसरों को क्रिटिसाइज करना। जैसा लास्ट में कहा है कि मैंने एक बात को इधर से उधर किया, तो मैं आपको बता दूं ये बात कर रहा है न्यूज बॉय का, जो कि हाँ मेरा बहुत ही अच्छे फ्रेंड है, और उन दोनों के बीच यानी कि स्काई और न्यूज बॉय के बीच में कंट्रोवर्सी हो गया था। अब वो क्यों हुआ मैं आपको बताता हूँ। एक बहुत ही घटिया रीजन था। सब लोगों को पता होगा कि उसने ऑलरेडी बहुत जगह फेस रिवील करके रखा है बहुत पहले, ये मैं पहले की बात कर रहा हूँ। बट एक बार क्या हुआ कि एक यूट्यूबर है मैक्सटन, उसने SKYLORD के साथ पिक्चर अपलोड कर दिया और उस वक्त भी SKYLORD का फेस रिवील हो चुका था। एंड जैसे इस न्यूज को न्यूज बॉय ने कवर किया, इस बंदे को इतना ज्यादा गुस्सा आया कि अपने इंस्टाग्राम पे बोल रहा है इसको अनसब्सक्राइब करो, इसको रिपोर्ट करो, डिसलाइक करो, मतलब सीधा हेट फैला रहा है। और ये जस्ट एक महीने पुरानी वाली बात है। आप यूट्यूब पर सर्च, वो पूरा आप लोग को मैनिपुलेट करने के लिए। दूसरी बात, इसने नाम उठाया ज्ञान गेमिंग का। सो हम दोनों के बीच लड़ाई सिर्फ इसलिए हुई थी क्योंकि ज्ञान गेमिंग ने मेरे को कहा था कि अपने चैनल का नाम चेंज कर ले। ध्यान से सुनना, गेम का नाम नहीं, मेरा गेम का नाम ऑलरेडी उस वक्त ज्ञान श्रेय था, मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा। लेकिन इसने कहा कि अपने यूट्यूब चैनल का नाम जो कि SHREY YT, वो कर ले ज्ञान श्रेय, जो कि मैंने ऑब्वियसली मना कर दिया क्योंकि उस वक्त मैंने न्यूज वीडियो बनाना शुरू कर दिया था। एंड अगर मैं उस वक्त नाम चेंज करता तो लोग मुझे बोलते कि भाई तू तो हमेशा ज्ञान का ही साइड लेगा, इसलिए मैंने साफ साफ मना कर दिया। तो फिर उन्होंने मुझसे कहा कि अगर तू नेम चेंज नहीं कर सकता है तो चुपचाप अपना गिल्ड छोड़ दे, मतलब कि ज्ञान गेमिंग गिल्ड जो है वो छोड़ दे। सोया फिर क्या, मैं अपने सब्सक्राइबर से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ एंड मैं उनको बहुत ही मतलब प्रायोरिटी में नंबर वन पे रखता हूँ, कुछ भी हो जाए, इसलिए मैंने चुपचाप गिल्ड छोड़ दिया। तो ये रीजन था हम दोनों के बीच झगड़ा होने का। और ये अपने वीडियो में मतलब कुछ भी बक रहा है, कुछ भी, इसको कुछ आता पता नहीं है, बस जो मन में आ रहा है वो बोले जा रहा है। और आप में से जितने मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं आप लोगों को पता होगा ये बात। एंड गाइस, अगर आप मेरे सारे न्यूज वीडियोस को देखते हैं then आप लोग को याद होगा कि एक टाइम में रोमियो गेमर और इसके बीच में कंट्रोवर्सी हुआ था, जहां पे रोमियो भाई ने इसके अगेंस्ट बहुत ही अच्छे अच्छे पॉइंट्स उठाए थे कि किस तरह से ये सारे यूट्यूबर के अगेंस्ट हेट फैला रहा है और सबको बोलता है कि अनसब्सक्राइब कर दो, वीडियो को डिसलाइक कर दो, रिपोर्ट कर दो वगैरह वगैरह। एंड वहां पे हुआ क्या कि अचानक से बहुत सारी ऑडियंस रोमियो गेमर को सपोर्ट करने लगी और ये बोलने लगे कि हाँ यहाँ पे स्काई गलत है। तो फिर उसी बीच इसका क्या मैसेज आता है मेरे को पता है? नहीं पता होगा, मैं दिखाता हूँ। इसने मेरे को कहा कि आज से रोमियो गेमर का कोई भी न्यूज कवर मत करना। फिर ये बोलता है कि रोमियो अपना इंस्टाग्राम ग्रो करने के लिए ये सब कर रहा है। और फिर ये बंदा मेरे को ऑप्शन देता है कि स्काई और रोमियो में से एक को चुन, मतलब कि तेरे को सिर्फ एक बंदे का न्यूज कवर करना है, दूसरे का नहीं। तो आप खुद सोचो ये कौन सा दिमाग हुआ, मतलब कि जब आप दूसरे यूट्यूबर को गलत बोल रहे हो तो वो न्यूज मैं कवर करूं, लेकिन जब कोई दूसरा यूट्यूबर आपके अगेंस्ट में कुछ बोल रहा है तो वो मैं कवर नहीं करूं। और गाइस सिर्फ मेरे को ही नहीं, इसने बहुत सारे न्यूज चैनल को धमका के रखा है कि तू इसका न्यूज कवर नहीं करेगा, उसका न्यूज कवर नहीं करेगा, वरना मैं तेरा अगेंस्ट वीडियो बना दूंगा, ऐसा ऐसा। तो इससे आप लोग समझ सकते हो कि ये कैसा है। सो या ये मेरा सारे पॉइंट्स थे, मैंने आपको सब कुछ क्लियर कर दिया है। एंड ये मैं किसी कॉन्ट्रोवर्सी के लिए नहीं बना रहा हूँ, मैं जो अपनी ऑडियंस है जो मेरे को प्यार करती है, जो इतना सपोर्ट करती है, उनके लिए बना रहा हूँ, ताकि उनको ये कभी ना लगे कि
SHREY YT का वीडियो आने के बाद SKYLORD लाइव आता है और सारे पॉइंट्स बोलता है, लेकिन ज़्यादातर वो यही बोलता है कि SHREY YT ने मेन मेन पॉइंट्स इग्नोर कर दिया। तो इससे रिलेटेड उन्होंने और क्या कहा है, चलिए देखते हैं।
देखो कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो मेरा शेयर रिप्लाई नहीं दे पाया। मैं पॉइंट बताता हूँ कौन कौन से पॉइंट। रीड मोर। देखो पहले थोड़ा बड़ा कर दूं, मेरे कुछ पॉइंट थे जिनका रिप्लाई श्रेय ने नहीं दिया अपने वीडियो में, क्योंकि यही तो मेन पॉइंट थे यार। मेन पॉइंट भाई ने इग्नोर कर दिए। कंट्रोवर्सी करवाता है, जो अज्जू वाले स्क्रीनशॉट थे ताकि अज्जू में लड़ाई हो जाए, वो वाला पार्ट ये नहीं कवर किया भाई ने। टूर्नामेंट अपडेट वाला पार्ट उसने अपडेट किया नहीं, ये भी नहीं कवर किया भाई ने। जब दो क्रिएटर का इशू सॉल्व हो चुका है, मतलब वो पायल वाला इशू, समझ रहे हो, तो जबरदस्ती न्यूज नहीं कवर करते, और ये तो कॉमन सेंस है भाई, बट भाई ने ये वाला पॉइंट कवर नहीं किया है।
ठीक है, ATC ATC reaction with click bait, मतलब देसी गेमर एंग्री, लोकेश गेमर एंग्री, उसको टट्टी आई, इसका फेस लेवल का डेट, वो क्लिक बेट वाला पार्ट है। क्लिक बेट हर कोई करता है, समझ में आता है, बट इतनी क्लिक बेट कोई नहीं करता। और जिससे तू अपने आप को कंपेयर कर रहा था ना भरोसे वाले, वो तेरे से लाख गुना अच्छा है, वो इतनी क्लिक बेट नहीं करता। उसका बहुत सिंपल सोबर करने उसका कंटेंट है, समझ में आ जाता है सबको। और रोज डेली सिर्फ देसी गेमर देसी गेमर नहीं चलता उसके उसमें, नहीं तो उसके वीडियो में हर जाओ हर रोज के एस आई, के एस आई ने आज ये बोला, के एस आई ने आज वो बोला, के एस आई ने आज, के एस आई रिएक्शन भी देता है भाई, पता है तेरे को, रोज डेली रिएक्शन देगा के एस आई तो रोज न्यूज कवर करेगा, ऐसा नहीं होता है ना। देसी गेमर एवरीवेयर सेम मैंने सिंपल दे दिया, सिंपैथी वाला सीन मैंने समझाया, बट उसके बारे में भाई ने कोई बात नहीं करी, ठीक है। टूर्नामेंट प्लेयर और टूर्नामेंट विनर की कोई न्यूज नहीं होती है, उसके बारे में भाई ने कुछ नहीं बोला, ना वासियों वाली कुछ न्यूज मिलती है, सब गायब हो जाते हैं हर जगह से, कुछ नहीं मिलता है। जब मेरा किसी यूट्यूबर से इशू क्लियर हो चुका है तो उसमें फाइट कवर करके कोई उसको बात बढ़ाने का मतलब ही नहीं है। वही पायल वाला सीन है कि मतलब उससे मेरा इशू अगर क्लियर हो चुका है, कुछ भी हो चुका है, तो उस इशू को थोड़ा सा और बढ़ा के उसमें और आग में घी डालने वाला काम करने का कोई सीन बनता ही नहीं है। क्यों एक दूसरे को हेट पड़वाना भाई इस मतलब में, जब कोई चीज नॉर्मली सॉल्व हो गई हमारे डिस्कॉर्ड पे बैठ के, उसको आगे बढ़ाना मतलब नहीं बनता, सेंस नहीं बनता। ज्ञान वर्सेस अज्जू सबसे बड़ा रोल किसका था, इसके बारे में भाई ने कोई बात नहीं करी। Many more part two, be ready for part two, good night, tata bye bye. चलो किसी को रेडी करते हैं, आ जाओ।
इसी के बाद SKYLORD इंस्टाग्राम में स्टोरी डाल के बोलता है कि कल से वन वीक तक फुल क्लिक बेट वीडियो आएंगे। तो ये पूरा सीन देखने के बाद आपको क्या लगता है कौन सही है और कौन गलत है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और हाँ, चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you so much.